Hi friends, welcome back. तो सुनो, संयुक्त राष्ट्र में कश्मीरी महिला ने PM मोदी को ये क्या कह दिया? Kashmiri women in UN. चलो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब के बटन और बेल आइकन को क्लिक कर लो ताकि आपको हमारे सारे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाएं जैसे हम अपलोड करें।
अगर आपको वीडियो पसंद आता है प्लीज़ लाइक एंड शेयर। चलिए शुरू करते हैं।
मैं तो बहुत ही शुक्रगुजार हूँ और मैं सल्यूट करती हूँ अपने honourable prime minister Shri Narendra Modi ji को।
हम्म।
जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद की एक बैठक चल रही थी। इस बैठक में कुछ ऐसी घटनाएं हुई जो बेहद ही महत्वपूर्ण हैं। सबसे पहले तो इस बैठक में पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के लोगों ने पाकिस्तान की सरकार को जमकर गालियां दी। इन लोगों ने बताया कि कैसे पीओके में पाकिस्तान अत्याचार कर रहा है, लूटपाट मचा रहा है।
ओ।
लेकिन इसके बाद इस बैठक में पहुंची भारतीय कश्मीरी महिलाओं के बोलने की बारी आई।
हम्म।
इन कश्मीरी महिलाओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में जो कहा उसके बारे में आपको एक बार जान लेना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र की बैठक में भारत की इन कश्मीरी महिलाओं ने बताया कि कैसे जम्मू और कश्मीर में धारा 370 हटने के बाद तेजी से विकास हो रहा है।
देखा?
इन महिलाओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृहमंत्री अमित शाह की जमकर तारीफ की। इन्हीं में से एक कश्मीरी महिला तस्लीमा अख्तर ने कहा कि मैं PM मोदी और गृहमंत्री अमित शाह की आभारी हूं।
हम्म।
तस्लीमा ने कहा कि कश्मीर से धारा 370 और 35 ए हटने के बाद जबरदस्त विकास हुआ है, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था।
हम्म।
तस्लीमा ने आगे कहा कि मुझे लगता है कि अब बेरोजगारी भी दूर होगी और कश्मीर में और भी ज्यादा तरक्की होगी। इसके बाद तो तस्लीमा ने ऐसी बात कह दी जिसे सुनकर पाकिस्तान के होश उड़ जाएंगे। तस्लीमा अख्तर ने कहा कि पाकिस्तान में खुद आर्थिक तंगी है, लेकिन वो कश्मीर के बारे में दूसरे देशों में झूठा प्रचार करता रहता है। यहां पाकिस्तान को दो बड़े सदमे लगे हैं। पहला तो खुद पीओके के लोगों ने पाकिस्तान को गालियां दी, उसके बाद पाकिस्तान के झूठे एजेंडा को मिट्टी में मिलाते हुए भारत की कश्मीरी महिलाओं ने दुनिया को कश्मीर के असली विकास का चेहरा दिखा दिया।
वही।
मैं तो बहुत ही शुक्रगुजार हूँ और मैं सल्यूट करती हूँ अपने honourable prime minister Shri Narendra Modi ji को और ऑनरेबल होम मिनिस्टर अमित शाह साहब को कि जिन्होंने टू थ्री साल से बहुत ही आ, अच्छा माहौल कश्मीर में पैदा किया है।
हम्म।
बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट आई है कश्मीर में। आर्टिकल हटने के बाद से जो शुरू हुई है कश्मीर की कहानी, वो कुछ अलग ही रंग लाई है।
फ्रेंड्स, कैसा लगा? ये है ना कमाल, जो पाकिस्तान कश्मीर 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 का रोना रोता था, उसकी हालत देखो कि उसका उसने जो पीओके बनाया हुआ है वो नहीं संभल रहा। वहां के लोग यूएन में जाकर बता रहे हैं कि पाकिस्तान कितना उनके ऊपर अत्याचार कर रहा है और किस टाइप से उनकी बुरी हालत है। और दूसरी तरफ देखो, जो कश्मीर कश्मीर को बोलता था, वहां से कश्मीर से वुमेन आई हैं, औरतें आई हैं रिप्रेजेंट करने, और वो बता रही हैं कि भैया हम कितने खुश हैं, कश्मीर में कितनी प्रोग्रेस हो रही है। और वो मीडिया में मोदी जी को थैंक यू बोल रहे हैं, अमित शाह जी को थैंक यू बोल रहे हैं कि आपने जो है हटाया जो 370, उसके बाद से जो वहाँ पे अच्छी चीज़ें हो रही हैं, डेवलपमेंट हो रही है दो तीन साल से, उसको देख के हम बहुत खुश हैं। और अभी हम तो और भी डेवलपमेंट, अभी तो शुरुआत हुई है, अभी तो जब और डेवलपमेंट होगी तब देखना फिर आएगा मज़ा।
देखिए बहुत अच्छा था और प्रिपेयर्डनेस कितनी ज़्यादा है। आप ये देखिए कि यूनाइटेड नेशंस में कोई भी गैदरिंग हो रही है, वहाँ पे विमेन जो कश्मीर की हैं हमारे, वो गई हैं, राइट, वो अपना केस लेके गई हैं। देखो कि ये अपॉर्चुनिटी है हमें बताने के लिए कि क्या ग्रेट कार्य हो रहे हैं। ऐसी पहले प्रिपेयर्डनेस कभी नहीं होती थी। अब यहाँ पे अच्छी बात है, मेरे ख्याल से एक नहीं थी, दो तीन थी पीछे नज़र आ रहा था, उनकी पूरी टीम गई होगी कश्मीर से काउंटर करने के लिए। अगर वहाँ पे पाकिस्तान कुछ बोलने आया है तो उन्होंने क्लियरली कहा होगा देखो हम तो वहीं के लोग हैं और हम आपको बता रहे हैं, तो जो भी ये क्लेम कर रहे हैं वो इनवैलिड है क्योंकि हम ये बैठे हुए हैं, हम तो आपको बता सकते हैं कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। और छोटी सी क्लिप भी दिखाई थी जहाँ पे हाईवेज ठीक हो रहे हैं। अल्टीमेटली ये था कि पहले कुछ फैमिलीज़ के हाथ में सारा कंट्रोल था, उनको फ़र्क नहीं पड़ता था आवाम क्या करता क्या नहीं करता, जब तक उनके पास पावर है दे वर फाइन। और उन्होंने बड़े मज़े किए हैं कांग्रेस के ज़माने में, तो उनको यही था कि भाई हमारा जो है वो होना चाहिए, उसके नीचे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता और कंट्रोल हमारे पास ही होना चाहिए। और अल्टीमेटली सभी लोगों ने कहा कि अगर आप उसे हटाने की कोशिश करेंगे तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, आपको डायलॉग पता नहीं क्या क्या हुआ है, राइट। उसके बाद गवर्नमेंट ने सोचा इसके बारे में और काफ़ी अच्छी प्लानिंग की थी कि पहले जो रूट कॉज हैं वो फैमिलीज़ हैं जिनके कंट्रोल में सब कुछ है, पहले उन रूट कॉज वाले लोग जो हैं उनको आप बोलेंगे आप घर में ही रुकिए, आप घर से बाहर नहीं आएंगे। फिर वो लोग जो अपने लोगों को एक्टिवेट करेंगे उसके लिए इंटरनेट बंद किया कि तुम लोगों को एक्टिवेट नहीं कर सकते, सब शांति है। और वो कहते हैं स्ट्रीट्स पे कुछ नहीं हुआ, सब घर में आराम से बैठे हैं, सब है। और उसके बाद धीरे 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 आपने खोला तो वेरी वेल प्लान्ड था। <clears throat> और उसके बाद पाकिस्तान ने कहा कि भाई हम ट्रेड नहीं करेंगे, और इंडिया बोला वेरी गुड प्लीज़ मत करो, और वो देख ही रहे हैं क्या हाल उनका हुआ। तो पाकिस्तान तो पूरा गया है बोल के, मगर इंडिया ने जो मैनेज किया दैट वाज वेरी गुड। अब जो है उनके इंप्रूवमेंट्स हो रहे हैं।
और अभी अभी न्यूज़ आई थी मेरे ख्याल से यूएई और दोहा की इन्वेस्टमेंट भी आ गई है मॉल के लिए।
हम्म।
मैंने एक न्यूज़ पढ़ी उसमें कहा था कि first foreign instalment for Kashmir has arrived मतलब जो है फॉरेन इन्वेस्टमेंट के जो मॉल्स वगैरह बने थे वो शुरू होंगे।
वाह
तो जो कहा गया था वो हो रहा है। और इसमें मज़े की बात ये थी कि जितने मुस्लिम नेशंस हैं उनको इनवाइट किया गया था कि आप आइए और कंस्ट्रक्ट करिए बड़े बड़े मॉल्स। अब वहाँ पे हमने एक और देखी थी न्यूज़ में जॉब फेयर हो रहा है।
हम्म।
आपने उसे पीछे देखिए जॉब फेयर में कितने सारे लोग थे और कह रहे थे पता नहीं कितने 400 500 कंपनीज वहाँ आई हुई हैं। तो वो सब देख के वहाँ के लोग बोलेंगे इससे ज़्यादा हमें क्या चाहिए, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बेटर हो रहा है, तीन फैमिलीज का काम खत्म हो गया, यूनियन टेरिटरी बन गई, they will be very happy. अब देखिए पाँच साल बाद उसके बाद इन्वेस्टमेंट आएगा, क्योंकि अब वो तो चक्कर नहीं है कि कोई भी कोई भी खरीद सकता है। अब लोग बाहर बाहर से आएंगे, बोलेंगे इतनी अच्छी प्रॉपर्टी है, कितना अच्छा व्यू है, कितना अच्छा एनवायरनमेंट को देखते हुए आप यहाँ पे ग्रेट
वेदर कितना अच्छा है, नहीं तो जनरली इतनी गर्मी होती है, सबका होता है कि अच्छे वेदर में रहना।
यहाँ पे आप ज़बरदस्त होटल बनाइए, ये करिए, मतलब अब वाकई ही इकोनॉमिक ग्रोथ होगी कश्मीर में। वेरी नाइस,
अपना ये इंडिया में ही स्विट्ज़रलैंड बन सकता है, ये बनेगा स्विट्ज़रलैंड के मुकाबले में कि आप यहाँ पे स्कीइंग करो, स्नो में मज़े करो सर्दियों में, और गर्मियों में तुम्हारे लिए एक ठंडी जगह है जहाँ पे तुम आके अपनी गर्मियाँ जो बिता सकते हो छुट्टियों की।
यस।
तो it will be a fantastic place. और अभी तो शुरुआत हुई है, अभी तो देखते जाओ। कई हमने वीडियोस की थी जिसमें वो रो रहे थे जो बॉर्डर के पास ही थे कि भैया वहाँ पे तो उनका फाइव जी का टावर लग गया है, हमारे यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है, उनके तो स्कूल हैं इतने सब कुछ है, हमारा तो आप रो रो के हमने कोशिश करके एक आठवीं क्लास तक का स्कूल बनवाया है। तो अभी उनको कहो अभी आप और थोड़ा चार पाँच साल रुक जाओ, फिर तो आपको लगेगा कि भैया हम कहाँ आ गए। कहीं बोल तो रहे थे कि भैया ये जो लगेगा उनको कि कोई अब्रॉड है, जैसे लगता है ना कि यूएसए या यूके उस टाइप से उनके लिए पाकिस्तान वाले जो हैं जब देखेंगे इंडिया को और खास जम्मू कश्मीर को, तो उनको तो लगेगा कि भैया ये तो अब्रॉड लग रहा है हमारे मुकाबले में, ये सिचुएशन आने वाली है। <laughs> तो लो मज़े है भैया, बहुत अच्छा काम किया है वैसे इसको हटा के और जैसे डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो बहुत ही मज़ा आया देखने में और बहुत प्राउड फील हुआ कि यूएन में जाके रिप्रेजेंटेशन हो रही है और हो रही है थू थू पाकिस्तान की। तो चलो फ्रेंड्स, शेयर करना अपने थॉट्स, चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। Till then take care and bye bye. तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो मैं लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।